Bahraich में आदमखोर भेड़ियों से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है। ग्रामीणों का दावा है कि भेड़ियों का हमला, मादा भेड़िए की मौत एक दूसरे मादा भेड़िए को पकड़े जाने के बाद और भी ज्यादा बढ़ गया है। दरअसल वन विभाग ने 3 अगस्त को एक मादा भेड़िए को पकड़ा था, जिसके रेस्क्यू के दौरान मौत हो गई थी और इसके बाद भेड़ियों के हमले तेजी से बढ़े हैं। वहीं इसके बाद 8 अगस्त को एक नर और 18 को एक मादा भेड़िया को भी वन विभाग ने पकड़ा, जिसके बाद इन भेड़ियों के हमले में और तेजी आई है और ये आदमखोर बच्चों को निशाना बनाने लगे। बढ़ते हमलों की वजह से 200 लोगों की टीम भेड़ियों के रेस्क्यू में जुटी हुई है। वहीं ग्रामीण रात रात भर पहरा दे रहे हैं। तो दरअसल ये 4 तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कि अभी तक 4 भेड़िए जो हैं शिकंजे में आ चुके हैं, 2 अभी भी फरार बताए जा रहे हैं जिनको ढूंढने की कोशिश है वन विभाग की टीम कर रही है और तकरीबन 200 अधिकारी लगाए गए हैं। वन विभाग की टीम पूरी तरीके से मुस्तैद है। इसके अलावा रात में भी ग्रामीणों की तरफ से पहरा दिया जा रहा है। ग्रामीणों का दावा है कि भेड़ियों का हमला, मादा भेड़िए की मौत एक दूसरे मादा भेड़िए के पकड़े जाने के बाद और भी ज्यादा बढ़ गया है। आपको बता दें कि वन विभाग ने 3 अगस्त को एक मादा भेड़िए को पकड़ा था और जिसकी रेस्क्यू के दौरान मौत हो गई थी और इसके बाद भेड़ियों के हमले तेजी से बढ़े हैं और इसके बाद 8 अगस्त को एक नर और 18 तारीख को एक मादा भेड़िए को भी वन विभाग ने पकड़ा था, जिसके बाद इन भेड़ियों के हमले में और भी ज्यादा तेजी आई है और ये भेड़िए लगातार बच्चों को निशाना बना रहे हैं। बढ़ते हमलों की वजह से 200 लोगों की टीम भेड़ियों के रेस्क्यू में जुटी हुई है और दावा है कि जल्द ही सभी भेड़ियों को पकड़ लिया जाएगा। तो अभी तक 4 भेड़िए पकड़ में आ चुके हैं, लेकिन क्या इन 4 भेड़ियों में जो इनका लीडर है अल्फा वो पकड़ में आया है, ये भी इसको लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। उधर bahraich के महसी से बड़ी खबर है। महसी इलाके में भेड़ियों की दहशत जारी है। ग्रामीणों ने फिर देखा है आदमखोर भेड़िया। चौहनपुरवा धोबिन टेपरा में दिखा है 3 भेड़िया और बॉन्डी इलाके में बाइक सवार के सामने आया है जानवर। अब तक 4 भेड़ियों को वन विभाग ने पकड़ा है। 2 आदमखोर भेड़ियों की तलाश जारी है। 5 जिलों की टीमें चला रही हैं सर्च ऑपरेशन और अब तक आदमखोर भेड़ियों ने 9 लोगों की जान ले ली है। और भाई आपको ग्राफिक्स के जरिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां भी देते हैं। 3 अगस्त को एक मादा भेड़िया पकड़ी गई थी और वन विभाग लाते वक्त उसकी मौत हो गई थी। रेस्क्यू के वक्त उसकी मौत हो गई थी और इसके बाद भेड़ियों के हमले में तेजी आई है, ये दावा किया जा रहा है। 8 अगस्त को भी एक भेड़िया पकड़ा गया था। 18 अगस्त को भी एक मादा भेड़िया पकड़ी गई और इसके बाद भेड़ियों के हमले लगातार बढ़ते गए। भेड़ियों ने अब तक 9 लोगों को अपना निशाना बनाया है। मादा की मौत के बाद भेड़ियों का झुंड आदमखोर बना और बदला लेने के लिए हमला कर रहे हैं ये भेड़िए। तो ग्रामीणों ने एक बार फिर से भेड़िए को देखा है, बदला लेने के लिए हमला कर रहे हैं ये भेड़िए, ऐसा दावा किया जा रहा है। अभी तक ये भेड़िए 9 लोगों को अपना निवाला बना चुके हैं, 9 लोगों की जान जा चुकी है। खासतौर पर बच्चे इनके निशाने पर हैं और बताया जा रहा है कि 4 जो भेड़िए हैं वो शिकंजे में आ चुके हैं। वन विभाग का दावा है कि जल्द ही और जो भेड़िए इनके झुंड में थे उन्हें भी जल्द ही पकड़ लिया जाएगा। दिन रात वन विभाग की टीम जुटी हुई है, ग्रामीण भी रात रात भर पहरा दे रहे हैं। और ये हम आपको बारी बारी से ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं कि कब कब ये भेड़िए पकड़े गए। 35 गांवों में दहशत का माहौल नजर आ रहा है, ग्रामीण डरे हुए हैं, 70,000 लोग डर के साए में जी रहे हैं। लगातार वन विभाग से गुहार लगाई जा रही है कि जल्द ही सभी भेड़ियों को पकड़ लिया जाए। 9 लोगों को ये भेड़िए अभी तक निशाना बना चुके हैं। 4 आदमखोर भेड़िए पकड़े जा चुके हैं और एक रेस्क्यू के बाद गोरखपुर लाया गया है। 9 टीमें आदमखोर को पकड़ने में लगी हुई हैं। तो कोशिश यही है कि सभी भेड़ियों को पकड़ लिया जाए। 200 लोगों की टीमें नजर रख रही हैं। 25 लोग हमले में घायल हो चुके हैं, जबकि 9 लोगों की जान जा चुकी है। तो bahraich के जिस इलाके में आदमखोर भेड़िए की तलाश की जा रही है वहां जी मीडिया की टीम पहुंची और जी मीडिया संवाददाता की exclusive report में भेड़िए के पैरों के निशान दिख रहे हैं और वो जलाशय भी जहां भेड़िया रात के अंधेरे में पानी पीने आता है।
bahraich में आदमखोर भेड़िए की तलाश में वन विभाग लगातार जुटा हुआ है और सबसे खास बात यह है कि वन विभाग ने इस पूरे इलाके को फिलहाल सील कर दिया है। वजह यह है कि इस इलाके में ये जगह ऐसी है जहां पर पानी है और संभवतः माना जा रहा है कि जो भेड़िए हैं वो पानी पीने के लिए इस जगह पर आ सकते हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा देते हैं कि जो पहले के जो अटैक हुए हैं उसके बाद कुछ फुटप्रिंट्स यहाँ पर भेड़ियों के मिले थे, जिसके बाद ये उम्मीद लगाई जा रही है कि यहाँ पर पानी जो है होने की वजह से भेड़िए इस इलाके में आकर पानी पी सकते हैं। ऐसे में यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सामने की तरफ का जो रास्ता है उसको फिलहाल पूरी तरह से ग्रामीणों के लिए ब्लॉक कर दिया गया है। इसके साथ साथ आप हमारे ठीक पीछे देखेंगे कि इस रास्ते को भी फिलहाल काट दिया गया है ताकि कोई भी आम आदमी इस इलाके से ना गुजरे। चूँकि ये फुटप्रिंट्स जो है ये पहले हमले के बाद दिखाई पड़े थे, ऐसे में भेड़ियों की जो लोकेशन है वो इसी इलाके में हो सकती है। चूँकि वन विभाग लगातार इसी इलाके में ही रेस्क्यू कर रहा है, तो ऐसे में ये जो इलाका है आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा पानी है। ऐसे में ये माना जा रहा है कि जो भेड़िए हैं वो यहाँ पर रात के वक्त पानी पीने आ सकते हैं और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए पूरे एरिया को ब्लॉक किया गया है। फिलहाल इसी 3 किलोमीटर के दायरे में ही पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो उसको अंजाम दिया जा रहा है। हालांकि ये पूरा करीब 25 किलोमीटर तक का जो एरिया है वहाँ पर फॉरेस्ट विभाग लगातार जो है अपनी पड़ताल कर रहा है, लेकिन इस पूरे इलाके पर विशेष जो है निगरानी रखी जा रही है और ख़ास तौर से पानी पीने वाली ये जगह है, जलाशय है, तो ऐसे में यहाँ पर जो है विशेष तौर पर निगरानी रखी जा रही है और इसी वजह से इस पूरे इलाके के आसपास की जो रोडें हैं उनको ब्लॉक कर दिया गया है। कैमरामैन रामबाला के साथ विशाल रघुवंशी, जी मीडिया, bahraich. आदमखोर भेड़िए का आतंक लगातार bahraich के तमाम गांवों में फैला हुआ है और अब जो तमाम जो घर वाले हैं, जो गांव वाले हैं, वो अपने अपने जो मकान हैं उनमें दरवाज़ा लगा रहे हैं। अस्थायी तौर पर ये दरवाज़ा लगाया जा रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि बाकायदा इस घर को बने हुए काफ़ी वक्त हो गया है, लेकिन इसमें अभी तक दरवाज़ा नहीं लगाया गया था। ऐसे में आज ये दरवाज़ा लगाया जा रहा है। क्या वजह है, जानने की कोशिश करते हैं। क्या नाम है आपका?
छुटकन।
ये क्यों आप जो है दरवाज़ा ये बांध रहे हैं?
ये रात का भेड़िया आए का पटक दे तो वह डर के मारे लड़कन बचावा खातिर पल्ला लगावा जाता कोने में।
तो भेड़िया का यहाँ तक अंदर आता,
हाँ आ गया रहा साहब, आ जाता है।
तो किसको जो है उसने दबोचा यहाँ पर?
एक कुत्ता रहा है तो उसका चेहटे से एक लड़का पहुड़ा रहा है, तो वो कुत्ता जब आएगा तो लड़का मैंने छोड़ दे, नहीं घर में घुस जाता, तब सवेरे पल्ला लगाया जाता।
तो इसलिए पल्ला लगाया रहा है।
हाँ ये हमारे।
तो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ इन लोग के सोने की जगह है और यहाँ पर ये लोग सोते हैं। छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे। ऐसे में अब जो है इस दरवाजे को लगाकर घर को सुरक्षित करने की कोशिश की जा रही है। बाकायदा जो है आप देख सकते हैं कि ये हालांकि ये पल्ला है केवल और कोई एक जो दरवाजे का विकल्प होता है उसके तौर पर इसको लगाया जा रहा है ताकि किसी तरह से भी जो भेड़िया है वो अंदर ना आ पाए। और फिलहाल अभी तक अगर हम बात करें तो काफ़ी समय से पहले ये मकान बन गया था, लेकिन इस पर पल्ला नहीं लगाया गया था। ऐसे में जब भेड़िया यहाँ पर पहुंचा और जब अंदर सोने वाली जगह पर जब पहुंच गया, उसके बाद इस घर के जो मालिक हैं उन्होंने यहाँ पे दरवाज़ा लगाने का सोचा है। आज ये दरवाज़ा लगा रहे हैं। तो देखिए ये वैकल्पिक तौर पर इन्होंने जो है यहाँ पर एक दरवाजे का पल्ला जो है बांध लिया है और कुछ इसी तरह का आलम जो है वो इस वक्त तमाम जगहों पर दिखाई पड़ रहा है। लोग जो है वो अपने अपने जो मकान है कच्चे उसमें अस्थायी दरवाज़ा जो है वो लगाते हुए नजर आ रहे हैं। कैमरामैन रामबाला साथ विशाल रघुवंशी, जी मीडिया, bahraich. bahraich में इस वक्त आदमखोर भेड़िए का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है और तमाम जो गांव वाले हैं वो इस वक्त डरे सहमे हैं। खास बात यह है कि आतंक बढ़ने के बाद तमाम जो गांव वाले हैं उन्होंने अपने अपने घरों में अब गेट लगाना शुरू कर दिया है। चूँकि तमाम जो घर हैं उनमें गेट नहीं लगता था, ऐसे में अब आप देख सकते हैं कि कुछ लोग पल्ले लगा रहे हैं, तो कुछ लोग लोहे की जो ग्रिल वाला गेट है वो लगा रहे हैं। हम बात करते हैं घर के मालिक से। क्या नाम है आपका?
सुरेश सिंह।
सुरेश जी, ये आप गेट जो है ये कब लगवाएंगे, क्योंकि गेट आपने मंगवाया है और क्या वजह है ये?
ये यही वजह है कि भेड़िया का आतंक बढ़ रहा है, जो इसलिए हम इसको लेके आए हैं। जैसे बच्चे सुरक्षित नहीं हैं तो इसलिए इसको लगवा देंगे तो हम लोग थोड़ा सुरक्षा में हो जाएंगे।
तो आप देख सकते हैं कि छोटे छोटे बच्चे आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे और सबसे खास बात यह है कि जो पूरा परिवार है वो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे जो चारपाई पड़ी है, यहाँ पर रात में बच्चों के साथ जो है पिता और जो दादा हैं वो सोते हैं। ऐसे में बच्चे जो हैं वो सुरक्षित रह सकें, भेड़िए का शिकार कोई ना हो, इसको देखते हुए बाकायदा लोहे की ग्रिल जो है वो मंगाई गई है। और ख़ास बात यह है कि लोहे की ग्रिल लग जाने के बाद यहाँ पर जो तमाम घर वाले हैं वो सुरक्षित हो जाएंगे। और 2018 में इन्होंने मकान बनवाया था, लेकिन अभी तक ज़रूरत नहीं पड़ी थी। लेकिन अब चूंकि भेड़िए का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है और यही वजह है कि तमाम जो गांव वाले हैं वो अपने अपने घरों में जैसा भी गेट लगा सकते हैं संभव वो लगाते हुए नजर आ रहे हैं। तो फिलहाल कई जगहों पर लोहे के जो गेट हैं वो लगाए जा रहे हैं, तो कहीं पर जो लकड़ी के पल्ले हैं उनसे ही काम चलाया जा रहा है ताकि वो लोग घर के अंदर सुरक्षित हो सकें और भेड़िया सीधे घर के अंदर ना घुस पाए। कैमरामैन रामबाला के साथ विशाल रघुवंशी, जी मीडिया, Bahraich.
Bahraich में गांव वालों ने अपने बचाव के लिए खुद से भी काफी इंतजाम किए और अपने घरों के बाहर ही मचान बना लिया है ताकि उस मचान पर छोटे बच्चों को सुलाया जा सके। ये ग्राउंड रिपोर्ट देखिए।
Bahraich में आदमखोर भेड़िए के आतंक से डरकर तमाम जो गांव वाले हैं वो अपने अपने घरों में विशेष इंतजाम कर रहे हैं। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि यहाँ पर घर के आगे मचान जो है वो बनाया गया है। चूँकि आमतौर पर ये जो मचान होते हैं ये खेतों में बनाए जाते हैं रखवाली करने के लिए, लेकिन भेड़िए के आतंक से डर के ये मचान बनाया गया है और बच्चों को इस मचान पर ही जो है सुलाया जा रहा है रात में। इस घर के जो मेंबर हैं उनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम नवनीत पाल।
नहीं, ये आपने जो है मचान क्यों बनाया है अपने घर के आगे?
सर इसको बनाया है छोटे बच्चे को सुलाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे भेड़िया का आतंक ज़्यादा है, इसलिए बचाव के लिए इसको मैंने बनाया है कि छोटे बच्चे रात को और दिन में सो सके और भेड़िया के आतंक से हम इन्हें बचा सके।
आप लोग कहाँ सोते हो?
सर हम लोग भी यहीं पे सोते हैं।
सामने की तरफ।
जी सर।
तो आप देख सकते हैं कि ये जो है सामने की तरफ ये लोग सोते हैं और जो छोटे बच्चे हैं उनको जो है मचान पर सुलाया जाता है ताकि जो भेड़िया है वो उनकी पहुंच तक ना पहुंच सके। और इसीलिए आप देख सकते हैं कि ये बाकायदा घर के आगे ही जो है मचान को बनाया गया है। ये मचान कब बनाया है आपने?
सर 2-3 दिन पहले सर बनाया था शायद, तो जब पहले आतंक जी कम था भेड़िए का, इसलिए नहीं बना पाया सर।
अच्छा,
जब ज़्यादा फैल गया तो आने लगे, तो उसने कहा, पुलिस वालों ने कहा कि बचाने के लिए बच्चों को ऊंचे।
हाँ, इसे ऊंचे पे से लाओ।
जी सर।
तो देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है बाकायदा मचान जो है बनाया गया है। छोटे छोटे बच्चों को अब यहाँ पर जो है सुलाया जा रहा है रात में, ताकि किसी भी हाल में भेड़ियों की पहुँच से बच्चे दूर हो सकें। और इसी को लेकर पूरे गांव में कुछ इसी तरह की स्थितियाँ दिखाई पड़ रही हैं। लोग खुद से भी अपनी हिफाजत करते हुए नजर आ रहे हैं। कैमरामैन राम बालक के साथ विशाल रघुवंशी, जी मीडिया, bahraich.